Hello all of you, welcome to my channel. मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है आपकी कौन सी wish puri hone wali है। अगर आप कुछ wish मैनिफेस्ट कर रहे थे या यूनिवर्स से आपको कुछ गिफ्ट मिलने वाला है तो वो गिफ्ट क्या होगा, आपकी कौन सी इच्छा पूरी होगी। तो गाइज़ ये रीडिंग जनरल रहेगी और लेकिन ये मैं कह सकती हूँ काफ़ी लोगों के साथ रेजोनेट होगी क्योंकि मुझे इंट्यूटिवली ऐसा लगा है तो बता देती हूँ मैं ये। लेकिन ये जनरल रीडिंग है, स्टिल इट इज़ जनरल, ठीक है। अगर ये सिचुएशन कुछ ऐसी है जो आपसे मैच नहीं होती है तो कोई बात नहीं, मैं और रीडिंग्स लेकर आऊँगी, हो सकता है उसमें आपके लिए मैसेज हो, ठीक है। और जो लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं और subscribe नहीं किया है गाइज, आप लोग subscribe कर लीजिए क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से यह वीडियोस उन लोगों तक पहुंच पाएंगी जिन्हें गाइडेंस की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप subscribe करेंगे तो जाने अनजाने आप किसी की हेल्प करेंगे, ठीक है गाइज। तो चलिए चेक करते हैं कि आपकी कौन सी wish puri hone wali है, आपके लिए क्या है यूनिवर्स के पास जो आपको मिलने वाला है, ठीक है। हम्म। कौन सी wish puri hone wali है व्यूअर्स की, चलिए चेक करते हैं बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। नाइट ऑफ सोर्ड्स, ठीक है, हम्म, सेवन ऑफ पेंटिकल्स, हम्म, जजमेंट, ठीक है। I hope आप लोग देख पा रहे होंगे। लवर्स, गाइस लगता है कोई अपने प्यार के बारे में सोच रहा था, अपने प्यार को पाना चाहता था। टावर, चलिए जजमेंट क्लैरिफाई करते हैं, फिर बताते हैं आपको कि हमें क्या दिख रहा है। एम्प्रेस, एनर्जी ऑफ डेक है वर्ल्ड, तो गाइस आप में से काफ़ी लोग अपने लव को मैनिफेस्ट कर रहे थे, यानी कि अट्रैक्ट कर रहे थे, इनर वर्क कर रहे थे आप लोग, आप लोगों में से काफ़ी लोग। क्योंकि गाइस मुझे यहाँ पर साफ दिख रहा है कि आप में से काफ़ी लोग अपने प्यार का इंतज़ार कर रहे थे, या तो उनके कॉल का, या उनके मैसेज का, या उनके मिलने का, या आपका रीयूनियन होने के होने के लिए आप इंतज़ार कर रहे थे। आपकी बहुत डिज़ायर थी, आपकी बहुत इच्छा थी कि आपका रीयूनियन हो जाए आपके पार्टनर के साथ, और ये सब आप यूनिवर्स से मांग रहे थे। मैं भगवान बोलूँ, ईश्वर बोलूँ, अल्लाह बोलूँ, खुदा बोलूँ, ये आप यूनिवर्स से मांग रहे थे कि आपको आपका प्यार आपको मिले। ठीक है, आपने ये बात उनसे अगर मांगी थी और नहीं भी मांगी थी तो गाइस आपकी तरफ बहुत फास्ट एक्शन लेने वाले हैं आपके पर्सन। अगर ये आपके पर्सन नहीं है तो आपने अपने जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति मांगा होगा जो आपसे सच में प्यार करे। ठीक है, अगर आप सिंगल भी हैं तो भी आपने भगवान से मांगा होगा कि आपको कोई ऐसा व्यक्ति मिले जो आपको बहुत प्यार करे। तो गाइस आपकी लाइफ में कोई बहुत फास्ट एंट्री लेने वाला है। ठीक है, यूनिवर्स ने आपकी विश को ग्रांट किया है और वो आपको आपकी लाइफ में कोई ऐसा भेजेंगे जो आपको बहुत प्यार करेगा। आपकी लाइफ में बहुत ही सडनली वो इंसान एंटर करेगा, आप शायद पहचान भी ना पाएँ। और हो सकता है काफ़ी लोग किसी का वेट कर रहे थे, मैनिफेस्ट कर रहे थे, किसी को प्यार करते हैं तो उनका प्यार लौट कर आ जाएगा, क्योंकि ये लवर्स का कार्ड है और यहाँ पर हमारे पास नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। ऐसा दिख रहा है कि यहाँ पर काफ़ी टाइम से आप लोग परेशान बैठे थे, यानी कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा काफ़ी इन्वेस्ट कर चुके थे किसी रिश्ते में या किसी सिचुएशन में, इमोशनली बहुत इन्वेस्ट कर चुके थे। हो सकता है कुछ लोग फाइनेंशियली भी इन्वेस्ट कर चुके हों एक रिश्ते में, और कुछ लोग इमोशनली बहुत इन्वेस्ट कर चुके थे, यानी कि इतना अपना प्यार दिया, इतना अपना समय दिया किसी रिश्ते में आप लोगों ने, तो आपने बहुत इन्वेस्ट किया था, लेकिन आपको बदले में कुछ मिला नहीं कभी। ऐसा नहीं है कि आपने बदले में कुछ मिले इस उम्मीद से किया था किसी को प्यार, लेकिन आपको कभी उतना प्यार बदले में नहीं मिला जो कि मिलना चाहिए था, जो कि आप डिज़र्व करते हैं, तो वो आपको नहीं मिला। तो आप अब तक या फिर अभी तक, अभी तक या फिर कुछ दिन पहले तक या फिर आज तक भी ऐसा हो सकता है कि आप काफ़ी डिसअपॉइंटेड थे। ऐसा नहीं कहूँगी बहुत दुखी थे, बहुत रोते धोते थे, लेकिन आप काफ़ी निराश हो चुके थे। एक निराशाजनक और डिसअपॉइंटमेंट वाली फीलिंग थी आपको, ठीक है। लेकिन गाइस आगे टावर का कार्ड है। टावर मेरे लिए एक ऐसी इलीगल बिल्डिंग है जो गिरनी चाहिए, एक ऐसी इलीगल बिल्डिंग जिसकी बुनियाद गलत है और जो गिरनी चाहिए। तो कहने का मतलब सिर्फ मेरा यहाँ पर ये है कि अगर यहाँ पर जो भी आपके संग गलत हुआ, ये जो भी आपके साथ आपका टाइम अब तक आपका साथ नहीं दे रहा था, आपका लक अब तक आपके साथ नहीं था, डिवाइन टाइमिंग अभी आपके पास आई नहीं थी, यानी कि डिवाइन टाइमिंग तक आप पहुँचे नहीं थे, समय आपका काफ़ी डार्क चल रहा था, डार्क नहीं बोलूँगी पर डिसअपॉइंटमेंट में चल रहा था। जिन लोगों को आपने ट्रस्ट किया था, जिनको आपने इमोशनली इन्वेस्ट किया था जिनके ऊपर, वो लोग आपको उतना ही प्यार नहीं दे पाए, इस बात का डिसअपॉइंटमेंट था आपको। तो डिसअपॉइंटमेंट बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा गाइस, जो भी डिसअपॉइंटमेंट था आपका वो ख़त्म हो जाएगा। और मैं तो कहूँगी आपकी लाइफ एक न्यू टर्न लेगी, ठीक है। ये टावर का कार्ड है, लेकिन ये सिर्फ बताता है कि जो भी गलत था आपकी लाइफ में से वो सब चला जाएगा। अगर आपकी फैमिली आपको कुछ गलत बोलती थी तो वो गलत कहना बंद कर देगी। अगर आपकी पढ़ाई में या करियर में ग्रोथ नहीं हो रही थी तो वो होना शुरू हो जाएगी। या आपका रिश्ता नहीं चल रहा था तो वो चलना शुरू करेगा, आपका रिश्ता अच्छा हो जाएगा, आपके पर्सन इंटरेस्ट दिखाने लगेंगे आप में, आपके पास लौट कर आएंगे। क्योंकि जो भी गलत था अब तक आपके केस में, जो भी आपके सिचुएशन में अब तक गलत था, वो सब गिरेगा, वो सब खत्म होगा। और जिस भी जिस भी बात से आप डिसअपॉइंट थे वो सब बात ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। और ये सब क्यों होगा गाइस? क्योंकि आपकी सिचुएशन में डिवाइन इंटरवेंशन होगा। जैसा कि हमारा सवाल था कि यूनिवर्स से आपको क्या गिफ्ट मिलेगा, तो देख सकते हैं यहाँ पर एक डिवाइन इंटरवेंशन हो रही है जो इन सभी लोगों को यहाँ पर कुछ दे रही है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ ये कार्ड, देखिए कैसे यहाँ पर एक डिवाइन इंटरवेंशन हो रही है, जैसे कि कोई गॉड हो या कोई ऊपर वाला, जिससे कि सब लोग कुछ मांग रहे हैं, ठीक है। तो ये सबकी इच्छा पूरी कर रहे हैं, ठीक है, ये सबकी इच्छा पूरी कर रहे हैं यहाँ पर। तो आपकी भी विश ग्रांट हो रही है, आपकी इच्छा पूरी हो रही है। क्योंकि यहाँ पर एम्प्रेस का कार्ड है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर आपको काफ़ी प्यार मिलने वाला है, काफ़ी नरिशमेंट मिलेगा, काफ़ी लव मिलेगा, जिससे आप अब तक वंचित थे। आपको बहुत प्यार मिलेगा, आपको बहुत सराहना मिलेगी और आपको बहुत कोजीनेस फील होगी, ठीक है। ऐसा होगा गाइज आपके साथ। और काफ़ी लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि हो सकता है कि आप कहीं घूमने भी जा सकते हैं, ठीक है, किसी किसी परिवार के साथ या दोस्तों के साथ कहीं जाने का प्लान बना सकते हैं। और नहीं तो मुझे ये भी लग रहा है कि काफ़ी लोगों के लिए उनके पास से ही उनके पर्सन लौट के आएंगे, क्योंकि उन्हें रियलाइज़ होगा आपकी वैल्यू। तो काफ़ी लोगों के लिए मुझे लग रहा है पास्ट से ही आपके पर्सन लौट के आएंगे। आगे टेम्परेंस का कार्ड है गाइज, जो बताता है कि अब तक आप जो भी निराशा में थे, आप जो भी स्ट्रगल कर रहे थे, पेन में थे, वो स्ट्रगल और पेन ख़त्म होगा। I am sorry for the background noise guys, अगर वीडियो में कुछ वॉइस आ रही है तो I really can't help it. तो देखिए मैंने कहा क्या कहा था यहाँ पर, ये टावर का कार्ड है जो कि एक ऐसी इलीगल बिल्डिंग है जो फॉल होगी, आपकी लाइफ में एक सडन ड्रास्टिक चेंज आएगा। मैंने क्या कहा था कि आप जो भी निराश थे वो निराशा ख़त्म हो जाएगी आपकी। तो गाइस देखिए, जब निराशा ख़त्म होती है और सडन चेंज आता है तो आप उस समय हील कर पाते हैं। मैंने यही कहा था कि आपकी जो डिसअपॉइंटमेंट है, आपका जो स्ट्रगल और दुख है, वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आप हीलिंग स्टेज में आ जाएंगे। आप अपने आप को हील करना खुद ही सीख पाएंगे, और या फिर आपकी लाइफ में डिवाइन, डिवाइन टाइमिंग की इंटरफेरेंस हो रही है, तो इसीलिए डिवाइन टाइमिंग की वजह से आपका रियूनियन होना है तो आप ऑटोमेटिकली हील होंगे। आप अपने आप ही हील होते चले जाएंगे, क्योंकि आगे हमारे पास the fool का कार्ड है जो बताता है कि यहाँ से आप अपनी नई लाइफ शुरू करेंगे, एक नई जर्नी शुरू करेंगे, क्योंकि अब आपको बहुत प्यार मिलेगा डिवाइन की तरफ से। डिवाइन मेक श्योर करेंगे कि आपको अब नरिशमेंट मिले, लव मिले, अप्रिसिएशन मिले, तो आपको काफ़ी प्यार मिलने वाला है। ठीक है, ये क्लैरिफाई हुआ था जजमेंट के बाद, तो इसका जजमेंट, जजमेंट कार्ड को एम्प्रेस ने क्लैरिफाई किया था। तो काफ़ी प्यार करने वाला आपको कोई मिलेगा। हो सकता है आपकी माँ भी आपको बहुत प्यार करें, कुछ ज़्यादा ही प्यार आप पर बरसाएं <laughs> अब। लेकिन मुझे काफ़ी लग रहा है कुछ लोगों के पास से उनके पार्टनर लौट कर आएंगे, अगर आप उनसे मांग रहे थे, क्योंकि ये डिवाइन इंटरवेंशन की वजह से होगा गाइस। और जो यहाँ पर टावर मोमेंट हुआ है, ठीक है, आपकी लाइफ से सारी बुरी चीज़ें जो आपको तकलीफ दे रही थी वो हट जाएंगी, आपकी डिसअपॉइंटमेंट ख़त्म हो जाएगी, आप हील हो जाएंगे, तो उसके बाद आप अपनी नई लाइफ शुरू कर पाएंगे। सब कुछ चिंता मुक्त होकर, फ्री होकर, सारी टेंशन्स को छोड़कर एक नई लाइफ का पैटर्न शुरू कर पाएंगे आप। तो गाइज आपकी ये wish puri hone wali है। चलिए हम देखते हैं कि आपको इस समय करना क्या चाहिए अगर आपकी ये wish puri hone wali है। Release the old and rest. देखिए गाइज, ये, ये रीडिंग में जो कार्ड्स आते हैं वो अपने आप को कितना क्लैरिफाई कर देते हैं एक दूसरे से। वही जो मैं कह रही थी कि पुराने पैटर्न्स ख़त्म हो जाएंगे, एक नया पैटर्न शुरू होगा आपका। ठीक है, जो भी आपने प्रॉब्लम झेली थी वो सब टावर मोमेंट आएगा और ड्रास्टिक चेंज आएगा, वो सब खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो जो मैंने कहा था ये फूल का कार्ड बता करके आप नए पैटर्न से अपनी लाइफ को शुरू कर पाएंगे। I am sorry, I am very bad in arranging these cards. तो यहाँ पर कार्ड भी आ चुका है जो बताता है release the old and rest, यानी कि अब आप पुराने पैटर्न को रिलीज कर पाएंगे, उस पुराने पैटर्न से, पैटर्न से फ्री हो पाएंगे, जो आपका एक निराशाजनक तरीका हो गया था जीवन जीने का, उससे आप बाहर आ पाएंगे। और आप रेस्ट करिए, ओल्ड को रिलीज कीजिए और रेस्ट करिए, यानी कि हील कीजिए अपने आप को। ये जो कार्ड आए थे यहाँ पर वन टू थ्री, ये एक कार्ड ये पूरी बात कह रहा है, यानी कि आप अपने, अपने ओल्ड को रिलीज कीजिए, ठीक है, और रेस्ट कीजिए। रेस्ट का मतलब है यहाँ पर अपने आप को हील कीजिए, अपने आप को थोड़ा टाइम दीजिए। चलिए मैं और देखती हूँ यहाँ पर आपके लिए मैसेज, आपको और क्या करना चाहिए, या फिर आपकी, आपकी सिचुएशन से लेकर मुझे और कार्ड दीजिए। Universe please let me tell them.
मून का कार्ड आया है जिसमें लिखा है take note of intuitive messages. तो गाइस जब आप अपने आप को हील करेंगे, क्योंकि आपके रिलेशनशिप में या, या आपका जो भी सिचुएशन है उस सिचुएशन में डिवाइन इंटरफेरेंस हो रहा है, आपका रीयूनियन हो सकता है, तो इस समय गाइस आपको काफ़ी इंट्यूटिव मैसेजेस मिलेंगे। यानी कि आप जो भी सोच रहे होंगे अगले ही पल वो आपको ऐसा लगेगा कि ये तो मैं सोच रहा था और ये हो गया, या मैं ये सोच रही थी और हो गया, या फिर आप जो आपने ऐसा ही कुछ इमेजिन किया होगा और वो रियल में हो जाएगा। ठीक है, तो आप इंट्यूटिवली बहुत एक्टिव होने वाले हैं, इसीलिए आपका दिल जो आपकी इनर वॉइस जो आपको कह रही है, जो आपकी सोल आपको कहती है, उस बात का आप ध्यान रखें। यहाँ लिखा है take note of intuitive message, यानी कि आप बहुत इंट्यूटिव होने वाले हैं। आपको ये यूनिवर्स से गिफ्ट मिलने वाला है कि आप बहुत इंट्यूटिव हो जाएंगे क्योंकि आप हील हो चुके होंगे, इसीलिए आप इंट्यूटिव हो जाएंगे। तो आप जो भी आपको इंट्यूटिव मैसेज मिलता है उस पर ध्यान दें। अगर आपको एंजल नंबर्स दिखते हैं, जैसे कि आपको ट्रिपल टू दिखता है, इलेवन इलेवन दिखता है और आपको ट्रिपल फाइव दिखता है, तो आप फ़ौरन जाइए गूगल पर और सर्च कीजिए इन एंजल नंबर्स का मतलब। ठीक है, वैसे इलेवन इलेवन अगर आपको दिख रहा है तो मैं उसका मतलब आपको बता देती हूँ। इलेवन इलेवन का मतलब होता है, या ट्रिपल इलेवन का मतलब ये होता है गाइस कि आपकी कोई भी कोई भी जो चीज़ आप सोच रहे हैं वो पूरी हो सकती है, इसीलिए ध्यान देकर सोचिए, संभाल कर सोचिए। ऐसा ना हो कि आप उस समय कुछ गलत सोच रहे हों और एंजल नंबर आपको बता रहे हैं कि आपकी कोई wish puri हो सकती है और आप कुछ गलत सोच रहे हों तो वो गलत चीज़ हो जाए आपके साथ। इसीलिए आपको ध्यान रखना है अपने इंट्यूटिव मैसेजेस का कि आपको इंट्यूटिवली क्या फील हो रहा है और उस बात को नोटिस करना है। ओके, नो अभी नहीं। Tell me universe, give me messages. Okay, यहाँ पर कार्ड तो एक ये अनफोल्ड हुआ है, एक ये अनफोल्ड हुआ है, बाकी कार्ड्स अनफोल्ड नहीं हुए गाइस, तो मैं उनको वापस ऐसे ही रख दूंगी। अगला कार्ड है हमारे पास मिरर गार्जियन, जो कहता है टेक टाइम टू रिफ्लेक्ट, जो कि मैंने यहाँ कहा था release old and rest. Rest मतलब अपने आप को रेस्ट दीजिए, थोड़ा हील हो जाइए। और यहाँ पर लिखा है टेक टाइम टू रिफ्लेक्ट, यानी कि थोड़ा समय दीजिए अपने आप को। ठीक है, आप जो भी चाह रहे हैं, जो भी आपके विशेज़ हैं वो पूरी होने वाली हैं। यूनिवर्स ने ही आपको ये इशारा कर दिया है कि आपकी विशेज़ पूरी होने वाली हैं, लेकिन टेक टाइम टू रिफ्लेक्ट। ठीक है, आपके साथ कुछ भी हो रहा है, कोई आपसे कुछ कहता है या कोई सिचुएशन होती है, तो फटाफट अपने दिमाग की स्थिति खराब मत कीजिए, अपना मूड ऑफ मत कीजिए, विश्वास रखिए, अपने आप पर विश्वास रखिए और थोड़ा समय दीजिए अपने आप को। ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ पर हड़बड़ाहट में किसी चीज़ का डिसीजन नहीं लेना है। मैं तो कहूँगी फ़िलहाल कुछ भी डिसाइड मत कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप गुस्से में आकर डिसाइड कर लें या क्या पता आप इमोशनल होकर डिसाइड कर लें तो वो आपके फेवर में नहीं होगा, फिर आप बोलेंगे मेरी कोई wish puri नहीं हुई, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आप थोड़ा टाइम दीजिए अपने आप को, ठीक है। जब तक आप प्रॉपरली हील नहीं हो जाते हैं तब तक आप अपने ऊपर ही वर्क कीजिए, क्योंकि आपके लाइफ में ये सब होने वाला है। Magic guardian, unlock the magic within. देखिए जैसे कि यहाँ पर कार्ड आया था take note of intuitive messages, और यहाँ कार्ड आया है अनलॉक the magic within, जो अपने आप में ये बता रहा है unlock the magic within card कि यानी कि आपके अंदर एक आप इंट्यूटिव होने वाले हैं, जो मैंने बताया था, तो वो बताता है कि आप कितने मैजिकल और कितने ज़्यादा स्पिरिचुअल होने वाले हैं, ठीक है। आपके अंदर एक एनर्जी है जो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहेगी, आपकी खुद की एनर्जी काफ़ी एक्टिव रहेगी, आप अब लोगों की फ्रीक्वेंसी ग्रैब कर पाएंगे। जैसे कि आपके पर्सन आपके लिए अच्छा सोच रहे हैं तो आपको पता लग जाएगा, आपको खुशी होगी, ठीक है। अगर आपके पर्सन दुखी हैं तो आपको पता लग जाएगा, क्योंकि आपको अजीब सा घबराहट सी होने लगेगी, ठीक है। तो इसका मतलब ये आपके अंदर खुद के अंदर काफ़ी पावर है, काफ़ी मैजिक है आपके अंदर, आप उसको अनलॉक कीजिए। और आप उसे अनलॉक कैसे कर पाएंगे? जब आप थोड़ा टाइम देंगे अपने आप को, थोड़ा हील करेंगे अपने आप को, और ओल्ड पैटर्न को रिलीज करेंगे और रेस्ट करेंगे, रिजुविनेट करेंगे अपने आप को। देखिए हमारा ध्यान नहीं गया इस कार्ड पर, पर अब गया है। इसमें टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड देख रहे हैं आप, ये उल्टा है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि आपको दो सिचुएशंस को जगल करना बंद कर देना है। अगर आपका ध्यान यहाँ पर भी था कि भाई ये भी कर लूँ, मैं वो भी कर लूँ, ऐसा आपको करना बंद करना है। दो नाव पर आप सवार मत होइए, हमेशा आप कोई एक एक निर्णय जो आपने लिया हुआ है आपके लिए अच्छा है, उसी पर चलिए, दोनों चीज़ों पर जगल नहीं करना है आपको, ठीक है। तो ये यहाँ पर मैसेज मिल रहा है गाइज आपके लिए, और ये आपको यूनिवर्स की तरफ से गिफ्ट्स मिलने वाले हैं, इसीलिए आप इंट्यूटिव होने वाले हैं। अपने थॉट्स का ध्यान रखिए, अपने थॉट्स को नेगेटिव ना होने दें, और आपके अंदर मैजिकल पावर रहेगी, यानी कि आप काफ़ी स्पिरिचुअल रहेंगे, काफ़ी इंट्यूटिव रहेंगे। तो आप अपने अंदर के मैसेजेस को पहचानिए जो आपको कहा जा रहा है, इनर वॉइस को सुनिए आप, ठीक है। कोई डिसीजन लेने की ज़रूरत नहीं है अभी, अभी आप सिर्फ अपने आप को हील करने पर ध्यान दीजिए, क्योंकि आपके मुझे लग रहा है कि कोई लौट कर आने वाला है, रीयूनियन होने वाला है, और टावर मोमेंट है जो आपके लाइफ में एक ड्रास्टिक चेंज आएगा, पर अच्छे के लिए चेंज आएगा, ठीक है। तो मैंने बातें काफ़ी बार आपको रिपीट करके बताई हैं, उसका मतलब सिर्फ यही है गाइज कि आप इस बारे में अच्छे से समझ जाएं, ठीक है। और अगर मैं कोई बात बार बार कह रही हूँ तो उसका सिर्फ यही मतलब है कि वो बात मुझे बहुत स्ट्रांगली आपकी रीडिंग में लग रही है, इसीलिए मैं आपसे बार बार कह रही हूँ, ठीक है। अगर आपको ये रीडिंग रेजोनेट हुई है आपकी सिचुएशन से, अगर आपकी सिचुएशन में भी ऐसा ही कुछ चल रहा था तो ज़रूर बताइएगा मुझे comment करके, अपने एक्सपीरियंसेस share कीजिएगा मेरे साथ, और वीडियो को like करना मत भूलिएगा गाइस, और अपने फ्रेंड्स और फैमिली जो भी लोग प्रॉब्लम में है आपको लगता है आपके आसपास, उनको share करिएगा वीडियो, उनको share करना मत भूलिएगा। मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पर रीडिंग्स लेकर आती रहूँगी, और अगर आप मेरा वीडियो अंत तक देखा है आपने तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से यह वीडियोस और भी लोगों तक पहुंच पाएंगे जो लोग प्रॉब्लम में हैं। Thank you so much, bye bye.